हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना चैनल BKG Digital में आप सभी लोगों का स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, एक नए वीडियो में आप लोग के बीच में आया हूँ और इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड्स, आप लोग यदि पुलिस वेरिफिकेशन करवाना चाहते हैं, यानी कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट उसको बोला जाता है, यदि कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको बनवाना है तो आप लोग कैसे बनाएं, कोई भी स्टेट से हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आप लोग को पहले आप लोग को गूगल में सर्च करना है पुलिस वेरिफिकेशन और जो भी स्टेट से हैं उस स्टेट का नाम चूज़ कर लेना, ठीक है। तो मैं झारखंड से हूँ तो झारखंड का साइट ओपन कर लिया हूँ। देखिए साइट ये ओपन हो गया है फ्रेंड्स, झारखंड का पुलिस वेरिफिकेशन का, ठीक है। तो ये इसमें आप मैं अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकता हूँ, ठीक है। तो ये आपका साइट हो गया, यहाँ पर दिया हुआ है यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा डालना है, लेकिन कैप्चा अभी मेरे पास यूज़र नेम पासवर्ड नहीं है। नीचे देखिए, नीचे लिखा हुआ है फ्रेंड्स आपका click here to register yourself, पहले आप लोग को रजिस्टर इसमें करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद लॉगिन करेंगे, ठीक है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट रिक्वेस्ट देखिए यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिया रहता है, बहुत चीज़ में कर सकते हैं, लेकिन मैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट के बारे में बता रहा हूँ। तो चलिए पहले इसको रजिस्टर करते हैं। रजिस्टर में क्लिक किए हैं तो अलग साइट ओपन हो जाएगा, citizen dot J H police dot gov dot in, ठीक है। Crime and criminal tracking network and system, इसका फुल फॉर्म होता है सी सी टी एन एस का, ठीक है। तो इसमें आप लोग को पहले रजिस्टर करना है, आप लोग का पहला नाम डालना है, मिडिल नेम डालना है, अंतिम नेम डालना है, आप लोग आप लोग का जेंडर डालना है, आप लोग जो आईडी देंगे वोटर आईडी या जो भी है उसका आईडी का संख्या देना है, मोबाइल नंबर डालना है, ये सारा चीज़ है। इसमें पहचान पत्र भी डाल सकते हैं, जो है बहुत सारा दिया हुआ था इसमें। डेट ऑफ बर्थ डालना है फ्रेंड्स, आप लोग को डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ, यहाँ पर चूज़ करने के बाद ऑटोमेटिक वहाँ पर आपका ईयर और आपका डेट कितना साल हुआ है ऑटोमेटिक ले लेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को एड्रेस यहाँ पर डाल देना, एड्रेस में आप लोग का जो भी है सारा डिटेल यहाँ पर फुलफिल कर देना, ठीक है। पुलिस स्टेशन डाल देना है, पिन कोड डाल देना है, जिला, राज्य, देश, तहसील, ग्राम, कॉलोनी, सारा चीज़ यहाँ पर आप लोग को इंटर कर देना है, ठीक है। मैं इंटर नहीं कर रहा हूँ, आप लोग खुद से कर लेना है, ठीक है। उसके बाद लॉगिन विवरण देखिए, यहाँ पर लॉगिन आईडी आप लोग का अपना लॉगिन आईडी जो बनाएंगे तो अपना नंबर ही डाल देना है, वही लॉगिन आईडी बेटर रहेगा, ठीक है। पासवर्ड आप लोगों को खुद से बनाना पड़ेगा फ्रेंड्स। पासवर्ड में आप लोग कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और कोई कैरेक्टर, एट द रेट, सारा चीज़ आप लोग डाल दीजिए, ठीक है। तो आपको ये पासवर्ड बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद कोई क्वेश्चन यहाँ से आप लोग को चूज़ करना है, इतना सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें दो क्वेश्चन आप लोग को चूज़ करना है, ठीक है, और उसका आंसर भी यहाँ पर देना है, ठीक है। तो आप लोग इसको चूज़ करके आंसर दे के इसको रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ फ्रेंड्स पेश करें, ठीक है। आप लोग इतना सारा करके आप लोग यहाँ पर इसको पेश करना है। उसके बाद आप लोग का सारा मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आप लोग किस तरह चूज़ करना है। देखिए इस तरह डेट ऑफ बर्थ आप लोग को चूज़ कर लेना, ऑटोमेटिक यहाँ पर आपका ईयर आ जाएगा और कौन सा जन्म ईयर आ जाएगा, ठीक है, दोनों आ जाएगा। उसके बाद देखिए मैं रजिस्टर कर दिया हूँ फ्रेंड्स। अब यहाँ पर जो रजिस्टर में यूज़र नेम आप लोगों को डाला है वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर वो डाल देना है और पासवर्ड जो बनाया है वो डाल देना है, ठीक है। उसके बाद कैप्चा डाल देना और लॉगिन कर देना है, ठीक है। मैं लॉगिन कर दिया हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद अब देखिए यहाँ पर लॉगिन करने के बाद यहाँ पर नागरिक सेवा लिखा हुआ, नागरिक सेवा में चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध, उसमें लिखा हुआ चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध के संशोधन और एक जोड़ना, ठीक है, नया। तो फर्स्ट वाले में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है, इसको पढ़ लीजिए। उसके बाद इसको सिंपली हाँ कर देना है कि आप ऑनलाइन जारी रखना चाहते हैं, तो सिंपली हाँ कर देना है। हाँ करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा फ्रेंड्स। लिखा हुआ है यदि आप झारखंड के अलावा किसी अन्य राज्य से हैं तो कृपया अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन पर जाकर ऑफलाइन आवेदन करें। यदि झारखंड स्टेट में आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाना चाहते हैं, अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो आपको ऑफलाइन बनाना पड़ेगा, लेकिन आप झारखंड राज्य से हैं तो आप लोग ऑनलाइन बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है यू आई डी, अपना यू आई डी नंबर डालना है, फर्स्ट नेम डालना है, सेकंड मिडिल नेम डालना है और लास्ट नेम डालना है, ठीक है। आप लोग का किसी फैमिली का मेंबर का देना है, आपका हस्बैंड वाइफ जो भी होंगे, फादर, तो उसका डिटेल भी डाल देना है, ठीक है। रिश्तेदार का नाम डालना है, जैसे संबंध में लिखा हो पिता तो पिताजी का नाम डालना है, आईडी का प्रकार डालना है, कौन सा आईडी यहाँ पर दे रहे हैं, आधार कार्ड डालना है तो सिर्फ आधार कार्ड डाल दीजिए, आधार कार्ड संख्या भी डाल देना है, ठीक है। यह सेवा लागू करने का प्रयोजन, तो इसमें कुछ नहीं, सीएससी डाल दीजिए या कॉमन सर्विस सेंटर कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। कहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं ये लिखा हुआ है, सिंपली आप कॉमन सर्विस सेंटर डाल दीजिए। प्राप्त की विधि, देखिए नीचे लिखा हुआ प्राप्त की विधि, आप लोग ईमेल के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, लिख दीजिए डायरेक्ट, ठीक है। अपना जेंडर चूज कर लेना, ईमेल आईडी चूज कर लेना फ्रेंड्स। फिर मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना फ्रेंड्स, अपना मोबाइल नंबर, ठीक है। उसके बाद नीचे दिखा, नीचे दिया है फ्रेंड्स आयु, आयु पैनल, यानी कि अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर चूज़ कर लेना, ठीक है। देखिए डेट ऑफ बर्थ आपका जो होगा यहाँ पर चूज़ कर लेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर आपका कितना साल हुआ ये आ जाएगा, ठीक है, और ईयर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे देख, नीचे देखते हैं क्या है। उसके बाद यहाँ पर नीचे और फिर भरना है फ्रेंड्स। तो देखिए आप लोग यहाँ लिखा हुआ है आप लोग को कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे 200 के बी के नीचे, ठीक है। 200 के बी के नीचे तक आप लोग को डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो ये देखिए पहला में आप लोग क्या करना है, अपलोड अपना फ़ोटो आप लोग को अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो कोई भी फ़ोटो आप, आप अपना अपलोड कर सकते हैं, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो भी होगा तो आप लोग यहाँ पर अपलोड कर देना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपलोड कर दे रहा हूँ फ्रेंड्स।
तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है तस्वीर, उसके बाद प्रत्यक्ष दृश्य चूज़ करना है, प्रत्यक्ष दृश्य, उसके बाद यहाँ पर लिख देना है आप लोगों को फ्रेंड्स फ़ोटो, क्योंकि आपका ये फ़ोटो है इसलिए आपको फ़ोटो लिख देना है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन में चूज़ करना है आप लोग का जो आधार कार्ड देंगे तो दस्तावेज़ यहाँ पर देना है, तो आधार कार्ड देंगे तो उसका निवास पहचान पत्र या निवास प्रमाण पत्र या पहचान पत्र दोनों में कोई भी देख सकते हैं, और आधार कार्ड यहाँ पर सिंपली लिख देना है, ठीक है। ये लिखने के बाद फ्रेंड्स आप लोग को सिंपली नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन है, तीसरा भी ऑप्शन में आप लोग कुछ भी दे सकते हैं, नहीं भी देंगे तो चलेगा क्योंकि मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, देखिए दो में स्टार लगा हुआ है, स्टार जिसमें है आप लोग उसी में चूज़ करना है, ठीक है। और स्टार नहीं है तो आप लोग दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, कोई मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट देखिए आप लोग का एड्रेस का दिया हुआ है कॉलम एक पता, तो पता आप लोग को सिंपली पूरा भर लेना है, आप लोग को सारा डिटेल भर देना है, देश, राज्य, जिला, पुलिस स्टेशन, पिन कोड, रहने का अवधि यानी कितने साल से रह रहे हैं, ठीक है। तो सारा चीज़ डिटेल यहाँ पर फुलफिल कर देना है फ्रेंड्स, तो मैं फुलफिल कर दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पे सब मैं भर दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फुलफिल करने के बाद आपको यहाँ पर फिर, फिर से एक देखिए लिखा हुआ ऊपर में एक कॉलम है फ्रेंड्स, शपथ पत्र, तो शपथ पत्र पे जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप भी अपराधी या देश में किसी भी भाग में रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का आपके आप परिवार के खिलाफ कोई भी आपराधिक कार्रवाई है तो यदि हाँ तो हाँ करना है, और यदि नहीं है तो नहीं करना है, तो यहाँ नहीं कर देना है फ्रेंड्स सिंपली, ठीक है। और हाँ है तो किसमें थोड़ा सा डिटेल में दे देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर चेक बॉक्स में क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर सिंपली जमा कर देना है, ठीक है। ये जमा कर देना है फ्रेंड्स, आपको जमा कीजिएगा तो आपका ये प्रोसेस आपका ले लेगा। तो देखिए मैं यहाँ पर जमा कर दे रहा हूँ, एक ऑप्शन दिया है जमा करने का, तो जमा कर दिए फ्रेंड्स। उसके बाद आपकी प्रिंट टाइप का यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, प्रिंट आ जाएगा। उसके बाद कैरेक्टर सर्टिफिकेट डिटेल आ जाएगा। ये आपका रिक्वेस्ट हो गया कि आपने रिक्वेस्ट डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर झारखंड पुलिस लिखा हुआ है, अनुरोध का प्रकार लिखा हुआ है, अनुरोध संख्या लिखेगा, आवेदक का नाम लिखेगा, उसके बाद सारा डिटेल यहाँ पर आपका शो कर देगा, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस आपको शो करेगा, तो आप इसको प्रिंट करके रख सकते हैं। उसके बाद कुछ दिनों के बाद आप लोग को पुलिस वेरिफिकेशन होगा, जो कि थाना में आप लोग को बुलाया जाएगा फ़ोन करके। उसके बाद आपको पूछताछ होगा, उसके बाद आपको ऑनलाइन जनरेट कर दिया जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन जनरेट करने के बाद देखिए इस तरह का लॉगिन कर लेना है फिर से। देखिए मैं लॉगिन कर ले रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद लॉगिन करने के बाद आपको देखिए मैं बता रहा हूँ, ये कैप्चा मैं डाल रहा हूँ। कैप्चा डालने के बाद मैं लॉगिन करता हूँ, ठीक है। देखिए लॉगिन करने के बाद आपको देखिए यहाँ लिखा हुआ फ्रेंड्स एक स्थिति खोजें लिखा हुआ है, फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ स्थिति खोजें, ठीक है। तो स्थिति खोजें में क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ आप लोग को एक नया ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ खुलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ फ्रेंड्स देखिए सेवा के प्रकार, आपका सारा डिटेल ऊपर में लिखा हुआ है, नीचे लिखे सेवा का प्रकार लिखना है, देख उसमें जाना है। उसके बाद सेवा अनुरोध पे क्लिक करना है। सेवा अनुरोध पे क्लिक करने के बाद आपका सेवा अनुरोध संख्या, एफ आई आर संख्या जो भी है उसका नंबर जो डिटेल है उसमें डाल देना है नंबर, ठीक है। सेवा अनुरोध के प्रकार में चरित्र प्रमाण पत्र पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वर्ष, कौन सा वर्ष में आप लोग अप्लाई किए थे तो वो अप्लाई डाल देना है, 2022 या 2023 जो भी है। उसके बाद यहाँ पर अपना नाम डाल देना, ठीक है। तो मैं नाम डाल देता हूँ। उसके बाद सिंपल यहाँ पर खोज करें पे क्लिक करना है। खोज करें पे क्लिक करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपका सेवा अनुरोध संख्या के साथ आपका अप्रूव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ प्रिंट करने का ऑप्शन दे देगा, ठीक है। तो यहाँ प्रिंट करने के बाद आप लोग को प्रिंट करते हैं तो सारा डिटेल आपका यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा, certificate. देखिए मैं इसको ओपन करता हूँ। अब ये ओपन हो गया फ्रेंड्स, पुलिस अधीक्षक का कार्यालय बोकारो झारखंड, ठीक है। ये आपका शो कर रहा है कंप्लीट, और ये बहुत अच्छी तरीक़ा से आप लोग को ऑनलाइन डायरेक्ट मिल जाएगा फ्रेंड्स। आप लोग को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक बार हो सके वेरिफिकेशन के लिए आपको थाना बुलाया जाएगा मे बी, या तो नहीं भी बुलाया जा सकता, ठीक है। और ऑनलाइन ये आपका कार्य हो जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने फ्रेंड्स को भी बताएं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और इसी तरह वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।